Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र class 12 में है, मतलब कि इंटर में है, और केमिस्ट्री का पेपर मतलब रसायन विज्ञान जो आपका पेपर हो जाएगा, तो उसमें देखने वाले हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चन, आने वाले प्रश्न है बेटा ये। अब इन प्रश्नों को आप याद करके 90% प्लस लाओगे, मतलब कि 90% यहां से आने वाला है। आप अब की टॉप करने वाले हैं 2022 के एग्जाम में। समझ रहे हैं मेरी बात को? जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं बस इतना पढ़ लेना, बाकी कुछ मत देखना, कुछ भी मत देखने की जरूरत नहीं है। आप यहां से बस बहुत कम क्वेश्चन याद करके, सबसे कम क्वेश्चन याद करके मैं आपको बता रहा हूं 90% लेगा, मतलब टोटल पेपर में ये छपेगा, इस बात को याद रख लेना, ठीक है? समझ रहे हैं ना? तो आपको याद रख लेना है। अब मैं आपको बता दूं सिंपल तरीके से, आप अपने बुक को, नोट्स को, जो भी आप जिससे तैयारी कर रहे हैं, गैस पेपर ले आए मार्केट से तो उसको उठा लीजिए, कोई इशू नहीं है। और जो जो क्वेश्चन बता रहा हूं उसको पढ़ लो। पहला क्वेश्चन को टिक लगा लो, शॉटकी दोष किसे कहते हैं, आप इसको याद रखेंगे, शॉटकी दोष, ठीक है, फ्रेंकल दोष और एफ केंद्र, ठीक है, और ठोस कह सकते हैं, ठोस कठोर क्या होता है, इसको सबको छोड़ दीजिए। देखो ये जो छोड़वा रहा हूं उसको छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो बता रहा हूं बस उतना पढ़ के चले जाना, आप सारे पेपर में छप रहा है यही समझ लो, ठीक है। और पेपर देने के बाद तुरंत मुझे बताना कि हाँ सर जो आपने बताया था वही क्वेश्चन पेपर में आए थे, जरूर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना पेपर देने के बाद में। पहले आप याद रखना, ये पहला चैप्टर में आप देखेंगे शॉटकी दोष, फ्रेंकल दोष और एफ केंद्र के बारे में, किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा। विलयन आप चैप्टर में जाएंगे विलयन में। अब विलयन जो चैप्टर है उसमें आपको क्या क्या याद करना है, देखिए, देखो नर्मलता किसे कहते हैं, मोलरता किसे कहते हैं, राउल्ट का नियम और राउल्ट के नियम की सीमाएं जिसे लिमिटेशन बोला जाता है, उसको पढ़ेंगे, ठीक है। और हिमांक के अवनन, देखो अवनमन कह सकते हैं इसे विलयन की मोलरता ज्ञात करना, ये आप क्वेश्चन को देख लेना। और उसके बाद में आपको देखना है, देखो उसके बाद में आपको देखना है नेक्स्ट, यह है देखो परासरण दाब, बाष्प दाब का अवनमन का निगमन और नियम, इसको छोड़ दीजिए, इसको छोड़ो, कोई दिक्कत नहीं, ज्यादा फालतू मत पढ़ो, मैं जो बता रहा हूं। और देखो परासरण दाब का नियम आप पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। बाकी आप इन सबको छोड़ दीजिएगा, आप जो टिक लगा रहा हूं बस उतना आपको पढ़ना है अभी हाल ही में, मतलब इतना पढ़ के आपको रट के जाना है इसको, ठीक है। और देखो नेस्टार्ड की समीकरण के बारे में पढ़ के जाएंगे, और गैलीलियो सेल विद्युत वाहक बल के बारे में पढ़ के जाएंगे, और कोलेराउस जो नियम है तो उसको पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। मोलर चालकता के बारे में, मोलर चालकता की परिभाषा, विशिष्ट चालकता की परिभाषा, ठीक है, और चालक इसको छोड़ देना। और इसको बता देखो रिडॉक्स विभव क्या होता है, इसको पढ़ के जाएंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट है आपके लिए। और विद्युत रासायनिक श्रेणी, मैंने विद्युत रासायनिक श्रेणी को आपको शॉर्टकट में याद करने की जो ट्रिक आती है उससे मैंने आपको याद कराया, वीडियो देख लेना। उसके बाद आता है मानक इलेक्ट्रोड विभव की परिभाषा। मानक इलेक्ट्रोड विभव जो होता है ना, उसकी परिभाषा आप याद कर लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये आपको बीएससी में भी आपको साथ देगी बहुत ज्यादा, तो इनको पढ़ के जाना अच्छे तरीके से।
ठीक है ना। उसके बाद में आता है देखो ये बात करने वाले हैं, अब नेक्स्ट आपका चैप्टर का नाम आ जाता है रासायनिक जो कह सकते हैं वाल कह सकते हैं बलगतिकी के बारे में। तो इसमें आपको कौन कौन से क्वेश्चन देख के जाना है, इसमें आपको देखना है अभिक्रिया की कोटि क्या होती है। अभिक्रिया की दो प्रकार की कोटि सबसे ज्यादा पूछी जाती है, एक पूछी जाती है शून्य कोटि अभिक्रिया किसे कहते हैं, और दूसरी पूछी जाती है प्रथम कोटि अभिक्रिया। इन दोनों को रट लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट बेटा, और पेपर में पूछा जाएगा, ठीक है। और देखिए अभिक्रिया वेग क्या होता है, इसकी परिभाषा आप देख लेना है, औसत वेग को छोड़ दीजिएगा, और आणविकता और कोटि में अंतर आपसे पूछ लेता है, बाकी अर्धकाल आयु काल को छोड़ देना। ये क्वेश्चन आपको इतना पढ़ लेना है जो बॉक्स में मैंने बंद कर रही है, टिक लगा लो। और नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे देखो, उसके बाद पृष्ठ रसायन आपका पेपर का नाम हो जा, पेपर हो जा, मतलब कि पार्ट का नाम हो जाएगा पृष्ठ रसायन। इसमें जाएंगे तो हम देखेंगे स्वप्रत्व की परिभाषा और प्रेरित कह सकते हैं प्रेरित उत्प्रेरक क्या, उत्प्रेरण क्या होता है, मतलब स्वप्रत्व और प्रेरित उत्प्रेरण, ठीक है, इनको बारे में परिभाषा याद कर लेना। और ऋणात्मक उत्प्रेरण को छोड़ देना। स्कंदन क्या होता है इसकी परिभाषा, ब्राउन गति क्या होती है मोस्ट इंपोर्टेंट है, और कह सकते हैं हर्डी सुलेजे नियम इसके बारे में पढ़ लेना, और साथ ही साथ द्रव स्नेह और द्रव प्रतिरोही कोलाइडों के बारे में, कोलाइड स्नेह जो होती है, स्वर्ण संख्या के बारे में पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उत्प्रेरण क्या होता है, कोलाइड के बारे में, कोलाइडी विलयन मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, उत्प्रेरक, उत्प्रेरण और कोलाइड और कोलाइडी विलयन, इनको पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, बाकी इसको छोड़ देना। और कोलाइडी विलयन का शोधन किस प्रकार से किया जाता है आप इसको पढ़ लेंगे, जब कोलाइडी विलयन आप वहां पढ़ेंगे तो कोलाइडी विलयन का शोधन भी आप पढ़ लेंगे आप। बस इतने क्वेश्चन को टिक लगा लो। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखो एस, अब आपका पार्ट का नाम हो जाएगा पी ब्लॉक तत्व एलिमेंट जो होते हैं, तो वर्ग 15, 16, 17, 18 जो होते हैं पी ब्लॉक एलिमेंट के अंतर्गत आते हैं। तो यहां आपको अक्रिय गैसों को याद कर लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है अक्रिय गैसों के बारे में। और हैवर विधि याद रखना, अमोनिया के उत्पादन की हैवर विधि, अमोनिया का निर्माण जो हैवर विधि से होता है, उत्पाद होता है, निर्माण होता है, उसके बारे में हैवर विधि द्वारा आप याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है कैलोरी परिवार के तत्वों के बारे में। कैलोरी परिवार के तत्वों को अच्छी तरीके से याद कर लेना, जब आप बीएससी में आएंगे ना तो बीएससी में ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा जाता है, रट लेना अच्छे तरीके से, आपका साथ देगा हमेशा ये इंपोर्टेंट क्वेश्चन। विद्युत देखो इलेक्ट्रॉन विद्युता किसे कहते हैं इसके बारे में याद करना, आयनन विभव ऊर्जा के बारे में, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास याद कर लेना आवर्त सारणी का, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में। और अमोनिया का देखो, अमोनिया का निर्माण प्रयोगशाला विधि द्वारा भी आप याद करेंगे, बाकी ऑक्सीजन परिवार के तत्वों को छोड़ देना, ठीक है। चलो उसके बाद में हमें देखना है नाइट्रोजन अम्ल का निर्माण औद्योगिक विधि से। नाइट्रोजन अम्ल का किस प्रकार से निर्माण किया जाता है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन अम्ल का, उसके बारे में देखेंगे। नाइट्रोजन एसिड से बोला जाता है। अंतरा हेलोजिक यौगिक के बारे में आप याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और सीसा कक्ष क्लोरिक सल्फर, इसको छोड़ दीजिएगा। ओजोन बनाने की विधि हो सके तो आप एक बार पढ़ लीजिएगा। यदि क्वेश्चन आपसे छूटता भी है, कोई भी क्वेश्चन याद आपको याद नहीं है और आप थोड़ा याद है, मतलब पढ़ा नहीं था, मैंने आपको बताया, फिर भी आप उसको बना बना के करके आना, छोड़ के कोई भी क्वेश्चन नहीं आना है, ठीक है।
अब देखो डी और डी और एफ ब्लॉक तत्वों के बारे में याद करेंगे। जैसे आता है डी ब्लॉक के तत्व, डी ब्लॉक के तत्व कौन कौन से हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं संक्रमण तत्व क्या होते हैं तो उनके बारे में आप याद करेंगे। एफ ब्लॉक के एलिमेंटों के बारे में विन्यास, और याद रख लेना जो डी ब्लॉक के तत्व हैं उन्हें संकरण तत्व भी बोला जाता है, उनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, चुंबकीय लक्षण के बारे में याद कर लेना, ठीक है। लेंथेनाइड याद रखना, ये लेंथेनाइड जो श्रेणी होती है उसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में याद कर लेना, लेंथेनाइड तत्वों के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है। लेंथेनाइड संकुचन की टिप्पणी लिखी उदाहरण सहित, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है और ये बीएससी में भी पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। तो इसलिए अभी से अच्छे तरीके से याद कर ले, यदि आप बीएससी में एडमिशन लोगे तो आपके लिए काफी हेल्प करेगा, आपको पहले से याद होगा तो आपको ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद में बात करें लिगेंड क्या होता है, आईपीसी नाम के बारे में याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। संकुचन इज मोस्ट इंपोर्टेंट, संकुचन को उपसंयोजक यौगिक भी कहा जाता है, उपसंयोजन यौगिक जिसे बोला जाता है। और साथ ही साथ आप देखेंगे प्रभावी परमाणु क्रमांक जिसे ई ए एन कहते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़ के जाइए। वर और वर्नर का सिद्धांत के बारे में और स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के बारे में पढ़ के जाएंगे, ठीक है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब उसके बाद में नेक्स्ट चैप्टर आपके सामने आ जाता है, देखो कह सकते हैं हेलो एरिन, हेलो एरिन और हेलो एल्केन, इन दोनों के बारे में चैप्टर आपका नाम हो जाएगा। अब आपको क्या करेंगे, इसमें एस एन वन और एस एन टू में अंतर आपसे पूछता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको। और देखिए जो वुर्ट्ज़ अभिक्रिया है उसके बारे में आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। और नाभिक स्नाही स्थापित अभिक्रिया और इलेक्ट्रॉन स्नाही स्थापन अभिक्रिया जो होती है, इन दोनों के बारे में पढ़ के जाएंगे। डीडीटी इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको मोस्ट की विधि पे लगाना। और क्लोरोबेंजीन बनाने की विधि के बारे में आप याद करके जाएंगे, ठीक है। लगा लिया ठीक आपने, चलो। उसके बाद में अल्कोहल और फिनॉल और ईथर जो चैप्टर का नाम हो जाएगा, इसमें आप क्या क्या पढ़ के जाएंगे। अल्कोहल की याद रखना, अल्कोहल यहाँ बोला है अल्कोहल का अणु भार बढ़ने पर जल में उनकी विलयनता घट जाती है, समझाइए, ये पढ़ लेना थोड़ा सा, यदि हो सके तो आप पढ़ लेके जाएंगे। और यहाँ देखो बोला गया है फिनॉल अम्ल होते हैं, यहाँ बोला गया है लियोस अभिकारक होते हैं, फिनॉल अम्ल होते हैं, क्यों, इसके बारे में आप पढ़ के जाइए। एक छोटा सा टॉपिक आपसे पूछ लेता है सिद्ध करने के लिए, ठीक है। फिनॉल से बेंजीन कैसे बनाते हैं, यहाँ बोला गया फिनॉल से बेंजीन किस तरीके से बनाई जाती है, आप इसको पढ़ लेना। और एथिल अल्कोहल से एथिल अल्कोहल का निर्माण विधि क्या होती है, तो एथिल अल्कोहल जो मेथनॉल होता है जिसे बनाते हैं, तो इसकी विधि के बारे में देख लेना, इसको छोड़ देना है। कोलंबिया अभिक्रिया इज मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और रीमन टीमन जो अभिक्रिया होती है इसको आप रट के जाएंगे। और डाई एथिल ईथर बनाने की विधि, डाई ईथर बनाने की विधि हो सके ईथर बनाने की विधि के बारे में देख लेना, उनके गुण दोष और उनके परीक्षण किस प्रकार से किया जाता है इसको पढ़ लेना है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोहाइड्रेट अम्ल, जो कह सकते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं, अम्ल कहा जाता है, एसिड को अम्ल बोलते हैं। तो उसमें आप क्या करेंगे, इसमें हमें क्या क्या देखो, कैनिजारो अभिक्रिया को याद करेंगे, कैनिजारो अभिक्रिया, सिमिट्स अभिक्रिया के बारे में याद करेंगे। और कैनिजारो अभिक्रिया मेरी हो चुकी है ऊपर। अब देखो टोलेन अभिक्रिया अभिकर्मक के बारे में, टोलेन अभिकर्मक के बारे में पढ़ लेना। एंडोन संघनन क्या होता है इसके बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। और देखो कैनिजारो अभिक्रिया मैंने ऊपर बता रखी है, ये वाली देखो यहाँ मत करो। और एल्डिहाइड का निर्माण विधि, और यहाँ बोला गया है एल्डोल संघनन क्या होता है, एल्डोल संघनन मैं ऊपर बता चुका हूँ, इसको छोड़ दीजिए।
ठीक है, इसको मैं बता चुका हूँ। यहाँ देखिए इसमें आपको ये देखना है, जो ये देख रहे हैं आप, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाने की विधि इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, एसीटोन बनाने की विधि, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक और एसीटोन बनाने की विधि दो, दोनों को देख लेना, और फार्मिक अम्ल बनाने की विधि, ये दोनों आप अच्छे तरीके से पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में हम देखेंगे इसमें नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक जो होते हैं, इस चैप्टर का नाम है। अब यहाँ बोला गया है अमीन के, मतलब कि जो अमीन होते हैं उनका वर्गीकरण करो, तो अमीनों के वर्गीकरण के बारे में नाइट्रोबेंजीन बनाने की विधि मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगी, नाइट्रोबेंजीन बनाने की विधि। अब इसको घटक को छोड़ देना है, और एथिल, देखो एथिल अमीन बनाने की विधि और सिम्स अभिक्रिया क्या होती है, एथिल अमीन बनाने की विधि, इसको भी छोड़ देना, हटाओ। उसके बाद में आपको क्या पढ़ना है, नीचे जाइए, देखो यहाँ आपको क्या करना है, चौदहवां जो जैविक जैव अणु बोला गया है, जैव अणु के बारे में बात की जाए तो जैव अणु हमारा आ जाता है कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, तो कार्बोहाइड्रेट्स क्या है और वर्गीकरण उनके महत्व के बारे में याद कर लेना, मतलब कार्बोहाइड्रेट्स होते क्या है, ठीक है। और ये देखेंगे, और अमीनो अम्ल बनाने की, अमीनो अम्ल क्या होते हैं, अमीनो अम्ल के बारे में, और प्रोटीन के बारे में एक टिप्पणी आती है, प्रोटीन के ऊपर टिप्पणी आती है लिखने के लिए, तो तो प्रोटीन की जो टिप्पणी आती है उसके बारे में हम याद करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है, देखिए दो आता है, टोलेन अभिकर्मक क्या होता है, टोलेन अभिकर्मक के बारे में आप याद करके जाएंगे, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, टोलेन, ठीक है, टोलेन अभिकर्मक के बारे में आप पढ़ के जाएंगे क्योंकि एग्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट है। आ, उसके बाद में आपसे आता है डीएनए आरएनए में अंतर पूछ लेता है, आप इस क्वेश्चन को पढ़ के जाएंगे। मोनोसैकेराइड को छोड़ देना, ग्लूकोज का निर्माण की विधि बात देख लेना, और देखो मैंने प्रोटीन के ऊपर वो बताया था मैंने कार विधि, तो आप यही पढ़ लेंगे, बात वही है, और हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में पढ़ लेना है। ये क्वेश्चन यहाँ बनेंगे, बाकी यहाँ से कुछ नहीं आने वाला है, ठीक है। बस इतना था आपके 2022 में आने वाले क्वेश्चन। बस आप अपने बुक नोट्स जिससे भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, गैस पेपर वगैरह लेके आए, ठीक है, तो गैस पेपर भी आप लेके आए तो उससे भी आप उस पर भी टिक लगा सकते हैं कि ये 2022 में आने वाला है। आप इतने क्वेश्चन को याद करके 90% लाएंगे, मतलब कि आप टॉप करने वाले हैं, टॉपर बनने वाले हो, टॉपर बनने वाले हो 2022 के एग्जाम में। तो आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। कोई भी दिक्कत आती है तो कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching video, bye bye. Channel को सब्सक्राइब कर लेना।